नमश्कार बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है कुछ लोग ठंडे गर्म चीजों का सेवन एक साथ करते हैं जो शरीर के लिए नुकसान दायक हो सकती है ऐसा करने से दातों के साथ साथ कफ की भी समस्या हो सकती है चलिए आपको बताते हैं कि ठंडा गर्म एक साथ खाने से क्या नुकसान हो सकते हैं पाचन तंत्र के लिए समस्या ठंडी गर्म चीजों का एक साथ सेवन करना पाचन तंत्र के लिए समस्या का सबब बन सकता है ऐसा करने से आपको गैस, अपच और कई बार पीट में हलका दर्द होने जैसी समस्या हो सकती है दात से जुड़ी समस्या, अगर आपके दात सेंसिटिव हैं, तो ऐसे में ठंडा गर्म साथ में खाने से सेंसिटिविटी और बढ़ सकती है यही नहीं, लंबे समय तक ऐसी आदत फॉलो करने से दात कमजोर भी हो सकते हैं गैस बनना, खाने का कॉंबिनेशन ठीक नहीं होने से गैस बनने के साथ ही हाजमे पर भी प्रभाव बढ़ सकता है अगर आप ठंडी और गर्म तासीर की चीजे एक साथ खाते हैं तो ऐसे में गैस बनने जैसी समस्या हो सकती है कफ की समस्या ठंडा गर्म एक साथ खाना कफ की समस्या का कारण बन सकता है कई बर आइस्क्रीम, गर्म सूप या चाय आदी एक साथ पीने से गला जाम होने के साथ साथ कफ की भी समस्या बढ़ा सकता है एसिड रिफ्लेक्स और एसिडिटी ठंडी गर्म चीजे एक साथ खाने से पाचन तंत्र की कारेशमता पर असर पड़ सकता है ऐसे में कई बर आपके द्वारा खाया गया खाना ठीक से पचता नहीं है जिससे बधजमी एसिड रिफ्लेक्स की समस्या हो सकती है ठंडी गर्म चीजे एक साथ खाने से ये सभी परिशानी हो सकती है तो अगर आप भी ठंडा गर्म एक साथ खाते हैं तो ये जरूर ध्यान रखें उमीद करती हो आपके जानकरी पसंद आई होगी फिलाल हमारी इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक शेर और साथी हमारे चैनल बोल्ड सकाई को सब्सक्राइब करना ना भूले